नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment. दोस्तों, जिस तरीके से हम लोग सोचते हैं कि न्यूज़ चैनल के भरोसे अगर हम लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं एंड वहाँ पर पैसा अर्न कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो मैं इस वीडियो में आज आप लोगों को बताने वाला हूँ उससे आप लोग शॉक हो जाएंगे। यस गाइस, एक एक्चुअल फ्रॉड सामने निकल के आया है, वो भी एक न्यूज़ चैनल पे जो काम करते थे। एंड मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप लोग शॉक हो जाएंगे। बेसिकली मैं भी शॉक था जब मुझे इनके बारे में पता चला कि hemant ghai, मैं आप लोगों को उनकी फ़ोटो दिखाना चाहूँगा and he is the person. ये हमारे सिटी के ही हैं, फ्रॉम बरेली, उत्तर प्रदेश। एंड जिस कॉलेज, कॉलेज से मैं पास आउट हुआ हूँ, एग्जैक्ट उसी कॉलेज में इन्होंने भी पास आउट करा है। बेसिकली ये मेरे सीनियर थे, ठीक है। इन्वर्टिस यूनिवर्सिटी बरेली में ही है एंड मैं वहाँ से पास आउट हुआ एंड वो भी यहाँ से पास आउट हुए थे। सो गाइस, ये एक जो सिम-, देखने को पता चला था कि जब hemant ghai का एक ये फ्रॉड सामने आया है and he is, uh, in he is basically a guilty of that जो इनको फ्रेम करा गया है। बेसिकली यहाँ पर मैं आप लोगों को इसीलिए अलर्ट करने आया था इस वीडियो जो मैंने बना रखी है। देखिए, मुझे ऑलमोस्ट फाइव इयर्स हो चुके हैं, होने वाले हैं ट्रेडिंग में। एंड जब मैंने स्टार्ट करा था, मेरा पूरा फोकस जो था वो CNBC Awaaz and जो न्यूज़ चैनल्स होते थे उन पे ही था। बट आफ्टर जब मैं उनके stocks पे ट्रेड करता था, थोड़े बहुत मुझे रिटर्न मिले at a time. For example let me show you, मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए, कोई भी स्टॉक अगर न्यूज़ चैनल में रिकमेंड करा जाता है, फॉर एग्जांपल 925 पे हेमंत जी ने, फॉर एग्जांपल कोई भी हो, ठीक है, उन्होंने एक स्टॉक रिकमेंड करा एक्स वाई जेड, यू आप बाय कर सकते हैं। देखिए अप मूव आ रही है 925 से लेके 927 तक वो स्टॉक वहां से 2-3 रुपए बढ़ चुका होगा, ठीक है। आप लोगों को लग रहा होगा कि उनकी बात सुनते ही वो स्टॉक बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बट एक्चुअल में आप थोड़ी देर बाद देखेंगे ना, वो उसी प्राइस से नीचे आ चुका होता है। बहुत बार आप लोगों के साथ हुआ होगा, बहुत बार मेरे साथ हुआ है जब मैं स्टार्टिंग में था अपने इस करियर में एंड जब मैंने इनको फॉलो करने की स्टार्ट करा था। यस गाइस, सो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ये एक अकेले जो, अ, hemant ghai का भी फ्रॉड सामने आया है, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो पीछे इस तरीके से करते हैं, ठीक है। सो मैं आप लोगों को बोलना चाहूंगा, ये लोग क्या करते हैं, अपने क्लाइंट्स को या खुद या अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को वो stocks बाय करवा देते हैं एंड नेक्स्ट दिन हमें वो stocks रिकमेंड करते हैं। जब बेसिकली वो स्टॉक ऊपर जाता है तो वो लोग वहां पर अपनी पोजीशन को एग्जिट कर लेते हैं एंड एट अ टाइम हम लोगों को लॉसेस फेस करने को मिलता है एंड वहां पर वो लोग प्रॉफिट एंजॉय करते हैं।
सो यस गाइस, इस तरीके से हमें इस फ्रॉडलेंट से बचना होगा एंड उसी तरीके से इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा था, ठीक है। सो यहाँ पर अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जिस तरीके से ये फ्रंट रनिंग कर रहे थे, ये जो फ्रंट को रन कर रहे थे hemant ghai, उसके लिए ये गिल्टी पाए गए हैं Sebi की तरफ से। एंड उनको लगता है कि अगर ये इसको थोड़ा आगे और रिसर्च करी गई, थोड़ा एक्सपेंड करा गया, तो और भी लोग सामने निकल के आ सकते हैं और बड़े लोग सामने निकल के आ सकते हैं जो इस तरीके से कर रहे हैं। So guys I am telling you, मैं अभी भी CNBC Awaaz को फॉलो करता हूँ डेफिनेटली, बट जो वो stocks रिकमेंड करते हैं उनको मैं अपनी वॉच लिस्ट के अंदर भी ऐड करता हूँ, बट मैं उन पर ट्रेड नहीं करता। मैं ट्रेड अपनी खुद की रिसर्च से करता हूँ, बस मैं उन stocks के नाम अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड करता हूँ कि उनके बारे में मैं थॉरली रिसर्च कर सकूँ। मैं अपने टेक्निकल इंडिकेटर्स, टूल्स का यूज करके उस स्टॉक को रखता हूँ। अगर वो मुझे पसंद नहीं आता मैं एग्जिट कर देता हूँ, मैं उस वॉच लिस्ट से उसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। एंड बार बार आप लोग सुनते होंगे CNBC Awaaz में कि देखिए हमने ये स्टॉक बताया है बीस परसेंट चला गया, ये स्टॉक बताया है दस परसेंट चला गया। आप देख सकते हैं कि particular news channel almost six hour खुलते हैं, जब मार्केट ओपन होती है, जब बंद होती है, तब तक वो अपनी स्पीच बोलते रहते हैं, ठीक है। और वहां पर वो, मैं आपको कहना चाहूंगा, हंड्रेड्स ऑफ stocks के बारे में बात करते हैं ना डेली बेसिस। अब उसमें से पांच या छह हिट कर भी जाते हैं, मैं मान के चल रहा हूं बीस भी हिट कर जाते हैं, तो भी आप देख सकते हैं कि रेशियो किस तरीके का, एंड वो जो पब्लिसिटी करते हैं वो सिर्फ उन बीस स्टॉक की करते हैं, ठीक है। सो मैं इनके बारे में थोड़ा बताना चाहूंगा कि ये किस, किस तरीके से हुआ, इन्होंने किस तरीके से ये फ्रॉड करा, एंड ये जो फ्रंट रन कर रहे थे बिहाइंड न्यूज चैनल, ये किस तरीके से था, ठीक है। सो यहाँ पर ये एक बहुत बढ़िया आप देख सकते हैं, मैंने ओपन करा हुआ है, that is news laundry dot com, ठीक है। एंड जिस तरीके से ये लोग बताते हैं, I am saying कि इसको भी आप लोगों को फॉलो करना चाहिए, इस पर्टिकुलर चैनल को आप लोगों को फॉलो करना चाहिए। सो, यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं कि Sebi ने बेसिकली जो Stock Market के रेगुलेटर है, उन्होंने CNBC Awaaz के जो anchor थे hemant ghai को, उन्होंने गिल्टी साबित कर दिया है फॉर फ्रंट रनिंग, ठीक है। उसके बाद उन लोगों को फायर कर दिया गया है, घई को फायर कर दिया गया है CNBC Awaaz से। एंड बेसिकली जब ये फायर नहीं हुए थे, ये एक शो को होस्ट करते थे, that is stock 2020, जो ऑलमोस्ट अराउंड 7:20 AM पे आता था। आप लोगों को पता होगा कि क्रिकेट वाला इनका एक सिनेरियो चलता था स्टॉक 2020, एंड एक यहाँ पर hemant ghai जी 20 stocks देते थे, वहां पर एक दूसरे पर्सन थे जो 20 stocks देते थे, एंड उसके बाद वो लोग चेक करते थे कि कौन से stocks ऊपर गए या नीचे गए हैं, ठीक है। सो आप देख सकते हैं इसी तरीके से ये फ्रॉड हुआ है। क्या करते थे ये hemant ghai कि फॉर एग्जांपल उन्होंने कोई स्टॉक एक्स वाई जेड, मैं किसी भी स्टॉक का ऐसे नाम नहीं लूंगा, इन्होंने कोई एक्स वाई जेड का स्टॉक फॉर एग्जांपल अपने फैमिली को परचेज करवाया, हैवी क्वांटिटीज में परचेज करवाया एंड नेक्स्ट दिन स्टॉक 2020 में उसका नाम बोल दिया कि ये स्टॉक बहुत अच्छा है, आज ये 20% जाने वाला है। एंड you know कि हम ज़्यादातर ज़्यादातर जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं वो न्यूज़ को फॉलो करते हैं, बिकॉज वही हमारा एक मेन सोर्स होता है जहाँ से हमें सारी न्यूज़, सारी अपडेट्स प्रोवाइड होते हैं, एज अ सबको पता है, ठीक है। सो क्या होता है जब हम लोग सारी बातें सुन पे उनको ट्रस्ट करके वो स्टॉक को बाय करते हैं, eventually their price go up, वो प्रॉफिट अचीव कर लेते हैं, इन दी एंड वो स्टॉक नीचे आ जाता है and we booked our losses, ठीक है। सो ये सारी चीजें हुई थी। बेसिकली उन्होंने किस तरीके से करा था मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। जो भी ये रिकमेंडेशंस देते थे, as you can see it here, right, Sebi orders deal with the show stock 2020, the feature recommendation on certain stocks to be bought sold during the day. Basically trading accounts of Ghai mother Shyam Mohini and his wife Jaya were used to buy stocks a day before he would recommended them on stock 2020. Yes, वो अपने मदर का, अपनी वाइफ का भी ट्रेडिंग अकाउंट को हैंडल कर रहे थे एंड उसके थ्रू वहां पर वो सारे स्टॉक्स को एक दिन पहले ही बाय कर लेते थे और नेक्स्ट डे वो लोग स्टॉक 2020 में रिकमेंड करते थे। यस, आप देख सकते हो the Sebi order point out that Ghai made a profit of 2.95 crore just through the limited number of trades. सिर्फ लिमिटेड नंबर ऑफ ट्रेड्स पे उसने 2.95 करोड़ अर्न करे। गाइस, अब एक बात ये आती होगी, क्या वो इतना बेवकूफ था कि वो अपने मदर, अपने वाइफ के अकाउंट पे ऐसे ट्रेड कर रहा था और हम लोग नहीं पता लगा सकते थे कि ये एक अफ्रंट चला रहा है? सो, क्या होता है बेसिकली, जब ये बहुत टाइम से कर रहे थे, ठीक है, Sebi ने जो इस पूरे इसमें बता रखा है आर्टिकल में कि ये बहुत टाइम से कर रहे थे एंड उसके बाद इनको ना एक कॉन्फिडेंस आ गया था कि यार मेरा तो लक बहुत अच्छा है एंड मुझे कोई नहीं पकड़ेगा। जिस दिन इनका लक हटा उस दिन Sebi आ गई एंड इनका फ्रॉड पकड़ा गया, ठीक है। सो यहाँ पर इस तरीके से इन्होंने प्लानिंग करी थी कि मतलब मैं मदर या उनके अकाउंट में भी कर लूंगा बट मुझे नहीं पकड़ पाएंगे, ठीक है, बट ऐसा नहीं हुआ and right now he is guilty. Okay, so ये सारी चीजें होने के बाद आप लोगों को मैं एक चीज और बताना चाहूंगा। देखिए, also after a careful reading of the order suggests that the trading accounts of Ghai mother and wife were basically mule accounts. ठीक है, अब बेसिकली म्यूल अकाउंट्स क्या होता है? म्यूल अकाउंट्स एक तरीके से वो ट्रेडिंग अकाउंट्स होते हैं जो आप एक पर्सन को दूसरे पर्सन को लेंट करते हो कि आप हमारे बिहाफ पे इस ट्रेडिंग अकाउंट को कंट्रोल कर सकते हो और ऑर्डर्स को प्लेस कर सकते हो। सो, उसी तरीके से जो इनकी वाइफ और मदर थे वो बेसिकली म्यूल्स अकाउंट थे बिकॉज उन्हें hemant ghai जी एग्जीक्यूट कर रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे, ठीक है।
After the order came out, people were left wondering how someone who has been in the business, please read this, in the business for more than a decade and a half could be so stupid to as front run through the broking account of his wife and mother, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। The answer lies in the fact that he wasn't being stupid just but he was just being blatant about the entire thing. मतलब बेसिकली वो लक के ऊपर थे, ठीक है। He had probably been doing it so far long that he felt extremely confident about it, his luck ran out. ठीक गाइस, सो बेसिकली ये आर्टिकल और ये बताने का मकसद यही था एक, सो आई एम सो एक्साइटेड कि ये हमारे एरिया से थे एंड हमारी यूनिवर्सिटी से ही पास आउट हुए थे। सो, मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ डेफिनेटली शेयर करा जाएगा। But guys I am suggesting you, अगर आप कोई भी stocks पे किसी की भी रिकमेंडेशन लेते हैं, I am saying about myself also, जब मैं आप लोगों को फाइव stocks प्रोवाइड कराता हूँ, you have to do your own analysis, ठीक है, बिकॉज इन दी एंड पैसा आप लोगों का लगा है। यस, आप लोग stocks फाइंड करने में if you find it difficulty you can see our videos, but आपको भी अपनी एनालिसिस करनी पड़ेगी। In our videos we are providing you the thorough research and technicalities. हम आप लोगों को सिखाते भी हैं कि किस तरीके से स्टॉक फाइंड करा गया, उसे रिमेंबर करो, उसे अप्लाई करो, उसमें प्रैक्टिस करो एंड डेफिनेटली आप अपने हमारे stocks पे और अच्छे से रिसर्च करके उस पर्टिकुलर स्टॉक को ट्रेड में ले सकते हो, ठीक है। And guys don't follow blindly on any news channel, ठीक है। यस, आपको वो अच्छी चीजें ही दिखाएंगे that stock is going twenty percent, thirty percent, हमारे स्टॉक दो सौ रुपये में रिकमेंड करा वो छह सौ रुपये हो गया, बट आप डेफिनेटली उन stocks के नाम को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं, उन पर रिसर्च कर सकते हैं, उन पर टेक्निकल इंडिकेटर्स लगा के कर सकते हैं। एंड अगर वो आपको अच्छा दिखता है for a buy, you can hold that particular stock अपनी वॉच लिस्ट में, अदरवाइज यू कैन रिमूव, ठीक है। सो गाइस अभी तो ये शुरुआत है, अभी बस hemant ghai ही गिल्टी पाए गए हैं। अब अगर Sebi और ज़्यादा एक्ट करती है सो डेफिनेटली मुझे लगता है कि थोड़े टाइम में और आगे नाम सामने आएंगे and I will update you soon. Thank you so much guys. मैं यही आप लोगों को बताने वाला था कि न्यूज़ चैनल पे ट्रस्ट नहीं करना है। एंड गाइस यस, वहां पर थोड़े अच्छे पीपल भी हैं, थोड़े नहीं भी है। सम पीपल आर गुड जो टेक्निकल इंडिकेटर्स को बहुत अच्छे से समझते हैं, बट जिस तरीके से मैं उन्हें भी स्टडी कर चुका हूं, वो किस तरीके से उनका एक पैटर्न बन चुका है, उसके बारे में हम इन डेप्थ एनालिसिस बाद में करेंगे ऑफ CNBC Awaaz, जो भी वहां पर टेक्निकल एक्सपर्ट्स बैठे होते हैं कि उनका क्या पैटर्न होता है, किस तरीके से वो लोग stocks को बताते हैं और हम लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। सो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा कि आप लोग अगर वो वीडियो चाहते हैं एंड व्हाट यू थिंक कि कौन सा मेंबर, कौन सा एक ऐसा anchor दोबारा सामने आ सकता है जो इस ऐसा फ्रॉड करा होगा। Please do let me know the name as well, जो आप लोगों को लगता है कि सेकंड फ्रॉड उसके सामने आ सकता है। So guys thank you so much, हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।